है हिंदी सिच्छन का भाग तीन लेका रूप पस्तित हूँ जैसा कि दोस्तों हमने पिछली क्लास में भासा की भूम का टॉपिक के अंतरगत भासा की उत्पक्ति भासा का रूप भासा का स्वारूप इन सब के बारे में बिस्तिर चर्चा की भासा की स्वारूप के बारे में ज यानि कि इन पांच स्वरूपों में जो हमारी हिंदी बहस वो विदमान है जिसें नमर एद बॉली नमर दो साहित्तिक रूप में नमरती राजबासा के रूप में नमर्चार राजबासा के रूप में नमर्पांच संपल बासा के रूप में देखिए दोस्तो जो बोली होती है बोली का ही दूसरा नाम देशी बासा इसी का दूसरा नाम मात्र बासा और इसी का दूसरा नाम छेत्री बासा इसका मतलब इसपश्ट है कि जो छेत्री बासा हो जो परवार बिसे इसकी बासा हो वो क्या कहलाती है दूसरी जो भासा है वो एस साहिटिक भासा है जो साहिटिक भासा से दाथ पर यह होता है कि जो रचनाएं जिसमें बिस्तृत साहिट सर्जन किया गया हो ऐसी जो भासा हो वो कैसी भासा कहलाएगी साहिटिक भासा कहलाएगी बासा और इसको सुदरी हुई भासा सुदरी भासा इसी का अन्य नाम मानक बासा मानक बासा और इसी का अन्य नाम ब्या करने बासा और इसी सायत्तिक बासा का जो अन्य नाम है वो है परिनिष्ठित बासा परिनिष्ठित परिनिष्ठित बासा तो कहने का मतलब दोस्तों मेरा यह है कि सायत्तिक बासा को अन्य नामों से भी जाना जाता है यानि इन नामों से भी जाना जाता है कव्यत्मक बासा सुद्रीवी बासा मानक बासा ब्याकरणक बासा परिनिष्ठित बासा यानि सुद्धतम जो बासा होती है जिसका सर्जन किया जाता है वो जो भासा होती है वो कौन सी भासा होती है साहितिक भासा होती है जैसे खड़ी बोली है तो खड़ी बोली कैसी बोली है परिनिष्चत बोली है इसलिए तो इसमें अनेक रचनाएं की गई है, प्रियाप्रवाश जैसा पृसिद्गर्ण्थ खड़ी मौली में ही लेखा गया है तो इसको इसपेश्ट कर लेंगे हम जो त्याकरण की दरश्टी से जब इस सब्ध का विभाजन करते हैं जिसे व्या कर दिख ये सब्ध है दोस्ते तो इसका जब विभाजन करते हैं तो इसमें दो उपसर्ग दिये गए एक तो भी उपसर्ग और एक है आउपसर्ग करण इसमें मुल सब्ध है और एक इसमें फिड़ते हैं दोस्तो इनके द्वारा ये व्या करण सब्ध बना हुआ है अब बात करते हैं हम कि जब भी उपसर्ग आउपसर्ग गए इसमें मूल सब्द है और एक पिड़ते है तो प्रारंब जो हो रहा है यह किस से हो रहा है आधे वैसे हो रहा है तो इसको कैसे इस्पेश्ट करेंगे कि पहले जब V उफसर और इधर यह है आ उफसर तो V का E प्लस आ कहने का मतलब जब E के बाद आ आ जाए तो कौन सी संदी हो जाती है यण संदी हो जाती है और यण संदी जब होती है तो E के बाद आ आने पर E और A का किसमें परवर्टन हो जाता है ये में परवर्टन हो जाता है तो जब V में से E निकल गया तो यहां पर सेस क्या बचलिया हलंत वाला वे यानिकी यहां पर हलंत वाला वे बचलिया जब E निकल गया तो और यदि इधर इसमें से E निकल गया तो इसका मतलब वो जो वया करंडक है, भया करंड और इसमें एक पिरते अलग दिया गया है, तो कहने का मतलब E और A के स्थान पर क्या आना चाहिए? यह आना चाहिए, और यह दीरगवंड है, तो यह निकी मातर आएगी, तो आधा हुए और यह वाला मातर आईगया, तो वया और करण जो मूल सब्द आ गया करण और एक जो पृत्य लगया हुआ है इसमें तो एक पृत्य आ गया लाज्ट और हमेशा याद रखना दोस्तो जब भी किसी बर्ड के पीछे सब्द के पीछे एक पृत्य लगया हुआ है तो जो उसका प्रारंब होगा तो वो दीरगवर्ण के साथ ही होगा जैसे एक सब्द है संकेत परंतु यदि इस संकेत में एक प्रत्य जोड़ दे हम तो ये संकेति संकेति और एक है सांकेति तो दोस्तों याद रहे ये संकेति गलत है और संकेति सही है क्यों सही है क्योंकि अभी जो बता आ गया कि हमेशा एक प्रत्य लगने से प्रारमिक जो बढ़ने वो दीर हो जाता है उसको दीर रूप में ही लिखा जाता है, तो ये आपका ब्याकरणिक सब्द हुआ, तो अगली जो भासा है दोस्तों, वोई है राजवासा, राजवासा, राजवासा से मतलब होता है कि वोई भासा, जो सम्मधान में बढ़िक हो, जिस भासा के द्वारा किसी देश, प्रदेश की सासम ब्यवस्ता चलती हो, एक राजवासा का कारेले में प्रियोग किया जाता हूँ, ऐसी जो भासा होती है, वो राजवासा होती है, इसलिए इसका जो बर्णन है, वो भी अनुशूची, आठ, भाग, सत्रा, और अनुच्छे, तीन सो तेतालिस से, तीन सो एक क्या मंतर किया जा है, नेश्च जो भासा आती है दोस्तो, राजवासा, राजवासा, दोस्तो, जो राजवासा होती है, उसका सीधा सीधा आती है, जनसें क्या पर्मिर बर होता है, जब किसी देश की जनसें क्या, 60% से ज़्यादा किसी भासा को बोलती हो, समझती हो, लिखती हो, तो ऐसी इस्तिती में वो भासा उस देश की राजवासा बन जाती है, जैसे हमारे देश में 84% लोग हिंदी बासा समझते हैं बोलते हैं लिखते हैं इसलिए हमारे देश की जो राष्ट बासा है वो क्या है हिंदी है इसी परकार हमारा पड़ोसी देश चीन चीन में लोग 70% यानि 70% लोग मंदारे बासा बोलते हैं समझते हैं और लिखते हैं इसलिए वहां की जो राष्ट बासा है वो क्या कहलाएगी मंदारे कहलाएगी इसके अलावा दोस्तों याद रहें आपको कि हमारे ही देश में नहीं बलकि एक देश ऐसा है जिसका नाम है फिजी इस देश की राष्ट बासा भी हिंदी है पिजी देश की जो राश्टिय वासा इसके अलावा यह नहीं कि फिजी में ही हिंदी बोलते हो वांकि राश्ट वासा है इसके अलावा मौरिसस तोवे वो आदी ऐसे अनियक देश हैं जहां पर हिंदी वासा का प्रियोग किया जाता है तो यह बात रही दोस्तो राश्ट वासा की नेक्स जो वासा है और लाश्ट जो वासा है वो है संपर्क वासा संपर्क वासा दोस्तो संपर्क जो वासा होती है उसका सीधा सीधा सा अर्थिय होता है कि वह वासा जिसके द्वारा एक दूसरे का संपर्क इस्तापित सुगमता से किया जा सकता हो वह वासा संपर्क वासा कहलाती है यानि कि जब कोई एक देश का व्यक्ति दूसरे देश में जाकर अपने कारे कलापों को बड़ी सरलता के साथ जिस वासा में कर लेता है वे वासा संपर्ग वासा कहलाती है यूं कहूं कि लोग प्रिता के छेतर में जिस वासा का नाम हो जिसकी लोग प्रिता सबसे ज़्यादा हो ऐसी वासा संपर्ग वासा कहलाती है तो इस छेतर में जब हम बात करते हैं तो इसमें अग्रेजी भासा का नाम सबसे आगे आता है क्योंकि अग्रेजी भासा ये ऐसी भासा है जिससे हम हमारे ही देश में नहीं बल्कि दूसरे देशों में जाकर भी अपना संपर्क स्थापितर कर सकते हैं तो दोस्तो आज का जो टॉपिक होगा हमारा जैसा कि हमारी प्रिथम एकाई पर हम चार्चा कर रहे हैं जो पाठे क्रम की निश्चित प्रिथम एकाई है प्रिथम एकाई भासा की भूम का दोस्तों हम इस पर चर्चा कर रहे थे बाजा की भूम का, तो रूप, स्वेरूप और उद्पत्ति के बाद, जब अगला जो टॉपिक आता है हमारा, वो आता है, इस पश्ट सब्दों में दिया गया है पाठे क्रम में, कि बढ़ विचार, सब्द विचार, और विचार, दोस्तों यह हमारे पाठे क्रम में है, वर्ड विचार, सब्द विचार, और विचार, तो आज का हमारा जो मुक्ख टॉपिक होगा, वो होगा बढ़ विचार, बढ़ विचार पर जब हम चर्चा करते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले हमको यह आवश्यक हो जाता है, बढ़ विचार, तो दोस्तों बढ़ विचार पर जानने से पहले हम यह जान लेंगे, कि आखिर बढ़ विचार होता क्या है, बढ़ कहते कि से, यानि कि बढ़ की जब हम चर्चा करते हैं, तो सबसे पहले बनी, अच्छा, बर्ड, सब्द, पाद, बाइकर, अनच्छे, और बाइसा, जब हम बढ़ पर चर्चा करते हैं, दोस्तों, तो बढ़ को परवाशित करेंगे, तो बढ़ कहते कि से हैं, यानि कि वे ध्वनी चिन, जो निशित और व्याकरण रूप में लिखे जाते हैं, वो क्या कहलाते हैं? वर्ड कहलाते हैं, यानि कि, वे निश्चित और ब्या करड़े द्वनी चिन जिनको लिखित रूप दिया गया हो बे वर्ड कहलाती हैं तो दोस्तो जब हम बर्ड की परवासा की बात करते हैं तो परवासा यदि की बे निश्चित और व्याकरण ध्वनी चिन जिनको लिखित रूप में जिनको लिखित रूप दिया गया हो वे वर्ड कहलाते हैं कहने का मतलब जब हमारे बर्ड की बर्ड वाला की बात आती है कि बर्ड वाला में आखिर बर्डों की सेंख्या कितनी होती है तो वो होगी दोस्तो क्योंकि बर्ड में सबसे पहले ये जान नावच सक है कि बर्ड वाला में बर्डों की सेंख्या कितनी होती है बर्ड वाला में बर्डों की सेंख्या दोस्तो इसको लेकर हमेशा कन्फ्यूज बना रहता है तो आज उसको इस्पेश्ट करेंगे कि यदि पूछा ये जाए कि बर्ण वाला में मानक वर्णों की सेंख्या मानक वर्णों की कुल सेंख्या मानक वर्णों की कुल सेंख्या पूछी जाए तो दोस्तो मानगबड़ों की कुल संग्या होती है चमबालीस फूर्टी फूर्ट यानि की ग्यारे स्वर्व और तेतीस ब्यंद्यादों जैसा की राज्थाम मादमिक सिक्षा बोर्ड की ऑथन्टिक वाइटे पुस्तफ पेज नम्मर पांच पर इस पश्ट सब्दों में लिखा हुआ है की ब्रणों की संग्या चमबालीस होती है फूर्टी फूर होती है लेकिन मानग यानि बैग्यानिक रूप से जो अथन्टिक रूप से संग्या तो चमबालीस होती है लेकिन दोस्तों पिछली बार क्या होता है कि LDC परिछा में प्रेशन आ जाता है कि बर्ण माला में बर्णों की सेंख्या होगी और ओप्सन माता है दोस्तों 49, 50, 51 और 52 अब समझ से अधंवीर हो जाती है दोस्तों कब जब हमने पढ़ा है माने बर्णों की कुल सेंख्या ऑथंटिक भी है सही भी है और चमबालिस होती है लेकिन वो ओप्सन में ही नहीं है तो ऐसी इस्तिती में दोस्तों बर्णों की जो सेंख्या होती है वो बामन भी ऑथंटिक के मानी जाती है क्यों मानी जाती है क्योंकि बामन जो बर्ण होते इसमें जो बर्ण होते उनको अयोगवाब अनुस्वार बिसार्ग और संयुक्तवर्ड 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 की बात करें तो छे, त्रे, ग्या और से दोस्तो चार बर्ड ये और चार, अयोगा दो होते हैं डे और डे तो दो और टीन चार और चार और चार ये आठ जब आठ बर्डों को इस चम्बालिस में जोड देते ही तो बर्डों की सेंख्या बन जाती है बाम और जोकी बिवन परिक्षाओं में पुछा भी जाता है तो दोस्तो ये याद रखने योग बात है कि जब बर्डों की सेंख्या मानक आ जाती है और ओप्सन में बामन भी दिया गया है और चम्बालिस भी दिया गया है तो आपको उस इस्तिती में बर्डों की सेंख्या बामन ना करके और वर्णों की संख्या चंबालिस ही करनी है तब ही आपका उस्तर सही माना जाएगा क्योंकि मानक वर्णों की संख्या बास्तम में ही चंबालिस होती है जबकि बिभिन बिद्वानों ने बोला ना संकरतिवारी ने भी वर्णों की संख्या बामन मानी है और उन बामन बन्वाला के जो सब्दें तब ऐसी इस्तिती में बामन संख्या मायन होती है तो दोस्तों यह याद रखना है कि बन्वाला के सब्द बामन भी हो सकते हैं और चंबालिस हो सकते हैं लेकिन किस इस्तती में कुल संख्या वामन होगी और किस इस्तती में कुल संख्या चम्बालिस होगी बॉर्ण तो दोस्तों सबसे पहले जानेंगे हम कि बर्ण कितने प्रकार के होते हैं बर्ण मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं नम्मर एक, स्वारवर्ड और नम्मर दो, ब्यान जान बर्ड सबसे पहले दोस्तों हम यह जानेंगे कि स्वारवर्ड कहती किस है जैसे बर्ड तो हमने कह दिया कि धनी चिन्नों का जो लिखत रूप है ब्यागरण रूप है वो बर्ड कहलाता है लेकिन जब हम स्वार की बात करते हैं तो स्वार की सामयन परवासा यह है कि जब कोई बर्ड को स्वतंत रूप से उच्चारिद किया जा सके जिनका उच्चारिद स्वतंत रूप से किया जा सके निर्वाद किया जा सके वे जो बर्ड होते हैं वो स्वार बर्ड कहलाते हैं इसके अलावा दूसरे जो बर्ड हैं ब्यंजन बर्ड यानि बे बर्ड जिनका निर्वाद उच्चारिद नहीं किया जा सकता जब तक स्वार बर्डों की साहता नहीं ली जा सकती तब तक जिनका उच्चारिद नहीं किया जा सकता ऐसे जो बर्ड होते हैं वो ब्यंजन बर कहलाते हैं, तो सबसे पहले दोस्तों जानेंगे हम स्वार्वर्ड के बारे में, कि स्वार्वर्ड होते कितने हैं, स्वार्वर्ड यानि कि वे वर्ड जिनका उच्चारण निर्वाद एवं स्वतंत रूप से किया जा सके उन्हें स्वर्ड वर्ड कहते हैं, तो दोस्तों वे वर्ड जिनका उच्चारण निर्वाद एवं स्वतंत रूप से किया जा सके, उन्हें स्वार्वर्ड कहते हैं, ये तो दोस्तों रही स्वार्वर्ड की परवासा, अब बात आती है कि स्वार्वर्ड होते कितने प्रकार के, तो स्वार्वर्ड मुख रूप से दोस्तों दो परकार के होते हैं, स्वार्वर्ड मुख रूप से दो परकार के होते हैं, नम्मर एक लगू स्वार्वर्ड और नम्मर दो दील स्वार्वर्ड तो दोस्तों एक तो होते हैं, लगू और दूसरे होते हैं दील स्वरवाण। सबसे पहले बात करते हैं लगू स्वरवड। तो लगू स्वरवड बेस्वरवड होते हैं जिनके उच्चारण करने में बहुत कम समय लगता है। उन्हें लगुस्वर्वन्द आ जाता है, यनि की बेस्वर, जिनका पुच्चारण करने में बहुत कम समें लगता हो उन्हें लगुस्वर्वर्ड कहा जाता है, जैसे आ, ई, उ, और री, दोस्वर्ड ये लगुस्वर्वर्ड ही ये लगुस्वर्वर्ड हैं और इन्हीं लगुस्वर्वर्ड को क्या कहा जाता है, मूल स्वर्ड कहा जाता है, यदि मूल स्वर्ड की बात करें, एक प्रशन आया, दोस्तों पिछली एक प्रत्योक्ता परिक्चा थी, वो पटबार परिक्चा, उसमें एक प्रशन आ गया, कि मूल स्वर्ड की संख्या होती है, मूल स्वर्ड की संख्या होती है, ओप्शन में चार, ग्यारे, तीर में तेरे, और चार में पंद्रे, तो दोस्तों अध्रकांस स्टुडेंट ग्यारे को करता है, क्योंकि मूल स्वर्ड हमेसा स्वर्ड कोई माल लेते हैं, क्योंकि स्वर्ड की संख्या कितनी होती है, ग्यारे होती है, ध्यान रहें दोस्तों कि स्वर्ड की संख्या होती है, वो हिंदी के अंतरगत ग्यारे होत तो यानि कि मूल्वववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव लगु शवरण वह हो है हरस्ष्वरह बी दोस्तो इनु लगु शवरण को का है जाता है क्योंकि इस जो उच्छारण करने में यूच समय लगता है वह तो कम रब दूसरी मात इनHGr up बोशरों को एक अन्य नाम से जाना जाता हुआ है एक मात्रिक वर्ड जो कहा जाते वह भी कौन से कहा जाते लगूस्वर कहा जाते लगूस्वर स्वार तो इसका मतलब दोस्तों इसका एंड़ नाम क्या हो गया है राइस्ट्र स्वार एक और नाम क्या हो गया एक मात्रिक एक मात्रिक स्वार यानि की लगू स्वार एक मात्रिक स्वार क्यों का जाता है दोस्तों क्योंकि इन वर्णों की हमेशा एक मात्रा होती है एक मात्रा होने के कारण एक मात्रा तो एक मात्रा होने के कारण ये जो लगू स्वार होते हैं वो एक मात्रिक स्वार भी कहा जाते हैं और इसका जो चिन होता है लगू स्वर का जो चिन होता है वो होता है खड़ी पाड़ी यानि कि ऐसे पुर्ड ब्राम की तरह है ये उसका चिन होता है लगू का और ये होता है गुरू का ऐसे की तरह है यानि कि दीरवर्ड और दीरवर्ड महमेसा दो मात्र होती हैं और इसमें ममेशा एक मत्रम और इसी कारण इसको एक मत्रिक स्वार कहा जाता है इसके अलावा दोस्तों इसको कहा जाता है मूल स्वार तो आप जान लेंगे कि एक लगू स्वार दूसरा नाम हरस्वार तीसरा नाम एक मत्रिक स्वार चौथा नाम मूल स्वार ये सभी दोस्तों परियाय सब्द हैं सभी का मतलब एक ही है नेक्ष जो आता है वो आता है दीर्विस्वार यादि दूसरा जो प्रिकार है स्वार का वो है दीर्विस्वार तो दीर्विस्वार को जानेंगे दोस्तों सबसे पहले दीर्विस्वार की परवहसा के बात करेंगे तो जैसे लगुसर में क्या होता है कि जिस शवार का उच्चारण कम समय में होता हो उसको तो लगू स्वर पा जाता है लेकिन लगू स्वर से दुगने समय में जिसका उच्चारण किया जाता हो यानि कि लगू स्वर से जिसका समय दुगना हो वो स्वर कैसे कहलाते हैं दीर्ग स्वर कहलाते हैं और इसलिए इनको क्या कहा जाता है विरद स्वार दूसरा नाम क्या जाना गया है इसका विरद स्वार और जब एक मात्रा में कम समय और दो मात्रा में उससे दुगना समय तो दुगना समय होने के कारण इसको फिर दीर स्वार को दूसरा जो नाम दिया गया है इसका दो मात्रिक मात्रिक स्वार तो दोस्तों इसका नाम यानि की दीर्वश्वर, ब्रद्वर और दुमार्वश्वर अब बात आती है दोस्तों कि यह हूटे कितने ही कि आपको याद रहना चाहिए कि कुल स्वर कितने ही कुल स्वर ग्यारे क्या है कौन-कौन सी? ए, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्या है. तो दोस्तों, ए, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यार है. ये जो बर्ण हैं, वो कैसे बर्ण हैं? यानि स्वर बर्ण हैं. और इन स्वर बर्णों में से, अब हमको ये जानना जरूरी हो जाता है, कि मुल्ट स्वर कौन से हैं? जो कि हम बता चुके हैं इस बात को, तो मुल्ट स्वरों की संख्या, एक, दो, तीन, और चार. तो दोस्तों, एक, दो, तीन, और चार. कहने का मतलब, ए, ई, कू, और री. ये जो चार बर्ण हैं, ये मूल्ट स्वर हैं, रस्वर हैं, लगू स्वर हैं, जो कि हम बता चुके हैं. अब इन चारों को यदि हटा दिया जाए, इन ग्यारे में से, इन ग्यारे में से, इन चार को निकल दिया जाए, तो जो सेज स्वर बचेंगे, वो हमारे बचेंगे कौन से? दीर स्वर बचेंगे. और दीर स्वरों की तब संख्या कितनी होगी? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ तो कहने का मतलब दोस्तों कि लगू स्वरों की संख्या निश्चित है जो की है साथ और दीर्व स्वरों की संख्या निश्चित है जो की है साथ और दोनों मिलाकर यानि स्वरों की संक्या जो की निशित है वो है ग्यारे तो यानि हिंदी बर्डवाला के अंतरगत स्वरों की संक्या होती है ग्यारे और उनमें मूल स्वरों की संक्या होती है चार और उनमें दिर्ग और ब्रेद सरों की जुसें क्या होती है, वो होती है, साथ नेक्स्ट देखें दिर्ग स्वाव तो यानि कि इनकी परवासा होई गए दोस्तों जैसे बे, स्वार, वर्ण, जिनका पुच्चारण करती है, समे, लगू, स्वारों से, दुगन, समे, लग, लगे, उन, स्वारों को, दीर, स्वार, कहा, जाता है, यानि कि बे, स्वार, वर्ण, जिनका उच्चारण करती है, लगू, स्वारों से, दुगन, समे, लगे, उन, स्वारों को, दीर, स्वार, कहा, जाता है, क्योंकि जो लगू, स्वार, होते हैं, उन, में, कम समय लगता है, और कम समय लगने के कारण, एक मात्रिक होते हैं, लेकिन, इन, में, उन, से, दुगना समय लगता है, ज्यादा समय लगता है, इसलिए, ये, दो मात्रिक होते हैं अब दीर्वस्वरों के परकार की जब बात करते हैं दोस्तों कि दीर्वस्वरों के परकार कितने होते हैं यानि कि कितने परकार के दीर्वस्वरों होते हैं तो वो है दीर्वस्वरों एक तो होते हैं दोस्तों सम सही हो और दूसरे होते हैं बेसम सही हो दोस्तों ये बात याद रखनी है आपको कि जो सम सही होते हैं उनमें क्या होता है दोस्तों कि जो बढ़ होते हैं सही होते हैं क्योंकि जो दीर स्वर होते हैं साथ के साथ ही सही होते हैं लेकिन उसमें इस्तिती ये होती है कि जो सम सही होते हैं उसमें सम वर्णों का योग होता है कहने का मतलब एक यी वर्ड की दुबारा पुन्णा विड़ती होती है और जो विसम सहियुक्त बंड होते हैं उनमें दोनों तरफ यानि दो अलग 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 बंड होते जुड़ते हैं तब वो सहियुक्त संड बंडता है इसके अलावा जैसे आप एक्जांपल से इस फेस् नमबर एड ए ए और उ टोटाल अपने स्वार ए ए ए उ री कि ए आई ओ आव कि एक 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 दो तीन और चार यह जो वर्ड ने वो तो मूल स्वारें उनसे उनका मेंटर अलग हो गया अब यह जो वर्ड सेस्वचे हैं यानि कि जो दीर्व स्वारें जिनकी सेंक्या कितनी है साथ हैं तो दीर्व स्वार यानि कि एक दो तीन चार पांच छे और साथ यह जो साथ वर्ड हैं दोस्तों यह दीर्व स्वार हैं और दीर्व स्वार में इन साथ में जब इस्तिति आती है तो अलग अलग इस्तिति आती हैं वो कैसे आती है यानि कि सम संय और दूसरा है बिसम संय सबसे पहले बात करते हैं हम सम संय तो दोस्तों सम संय तो जो होता है उसमें क्या होता है की बढ़ की पुनराविर्ती होती है जो दीर के संदी के उधारण होती है जैसे ए प्लस ए बड़ाबर बड़ा कहने का मतलब जो सम संय सब्द होते हैं तो एक तो ये हो गया पहले नमा दूसरे वाला इ प्लस ए बड़ाबर बड़ी तीसरे वाला उ प्लस उ बड़ाबर बड़ा तो दोस्तों तीन वर्ड ए ए और उ यानि की दीर्ग ए दीर्ग ए और दीर्ग उ तीनों वर्ड कैसे हैं समसंयुक्त हैं अब समसंयुक्त क्यों हैं क्योंकि इन में समान वर्डों के योग से बने हैं इनका जो योग हो रहा है वो समान वर्डों के योग से हो रहा है इसलिए इन वर्णों को क्या कहा गया है? समसयुक्त कहा गया है. क्योंकि इधर भी ए है, इधर भी है. अब इसका example पर कोई सब्दी ले मालो. जैसे पूर्ण प्लस अंग. और इनी जो दीर स्वर हैं, इसलिए इनको संदी स्वर भी कहा जाता है. हमेसा इनको क्या कहा जाता है संदी स्वर. और संदी स्वर क्यों कहा जाता है इनको? क्योंकि ये मिस्रित स्वर होते हैं. इसलिए इनको मिस्रित स्वर भी कहा जाता है. मिस्रित स्वर. कहने का मतलब जो दीर स्वर होते हैं, वो संदी स्वर भी होते हैं, मिस्रित स्वर भी होते हैं. और नाम से ही पता च पूर्ड प्लस अंग और पूर्ड प्लस अंग को हम जोड़ेंगे तो इसमें से देखो दोस्तों ए आ गया तो क्या बच रहा है यहां पूर्ड और इसमें से क्या आ गया ए तो दोस्तों ए और ए इन दोनों को यदि मिला दिया जाएं तो दोनों को क्या निकलेगा दीर यानि कि क्या बन गया ए प्लस ए बराबर दीर ए तो इस पूर्ण में से ए नकल गया और इधर से ए नकल गया तो इसका मतलब इस पर बड़ा दीर आ जाएगा पूर्ण पर तो पूर्ण डांग हो जाएगा बन बन जाएगा पूर्ण कौन सी संदी है इसमें दोस्तों दीर्ग संदी क्योंकि मैंने बता रा था कि समसायों तो जो बर्ण होते हैं वो हमेशा दीर्ग संदी के उदारण होते हैं और एक बर्ण है इसमें जैसे E प्लस E बराबर बढ़ेगी तो इसको यदि एक जामपल से समझेंगे तो एक सब्द है जैसे मुनी प्लस इन यानि कि इसमें से इ निकल रही इसमें से इ और इन दोनों की का क्या हो गया दील इ जो कि ये वाले हो रही है यानि इ प्लस इ बराबर बढ़ी तो इसमें क्या गया मुनी में से इ निकल रही तो यानि कि इसका आगे बन गया मुनींद्र मुनींद्र सब्द बन गया एब्जाम्पल ले सकते हैं आप जैसे भानू प्लस उदे दोस्तों भानू में से उ निकल गया और उदे में से उ निकल गया तो उ यानि हरसू और हरसू बनके दोनों क्या बनगे दीरू और दीरू बनने के बार सब्द क्या बनेगा भानू में दीरू लगाएंगे तो क्या बनेगा भानू दे दोस्तों हमेशा इसको गलत करते हैं भानू दे को संदी करके भानू दे कर देते हैं ऐसे कर देते हैं वो बिल्कुल गलत है भानो दे जो की गलत होता है यानि कि संदी विच्छे भानो दे की जब संदी विच्छे करेंगे तो उ और उ निकलके दीर हो जाता है तो भानो दे की जगे भानो दे होता है यह सब्द दीर उ ही सही है यदि हम इसको इस इस्तिति में ल दे और एक है भानू दे तो दोस्तों अभी हमने संदी विच्छित करके यह इस्पैस्ट किया रहे तो भानू दे सही है और भानू दे गलत है भानू दे का मतलब होता है सूर्य का उदे नेक्स्ट है दोस्तों विसम विसम दील स्वार तो दोस्तों विसम दील स्वारों की जब हम बात करते हैं तो वो यानि की उन में से उनको निकाल देंगे यानि एक तो सम्वाला ये है एक जी है और एक थूझे यानि की ए ए ओ ए आई ओ और री कि एक दो तीन चार पांच छह साथ आट नौ दस गया है आप इसमें से सम्ध मूलस्वर एक में तल गया सम्धीर्ग स्वर्ग कितने हैं चार सम्धीर्ग स्वर्ग कितने हैं तीन सम्धीर्ग स्वर्ग कितने हैं साथ में से अब तीन गटा हो तो यानिकी चार तो कहने का मतलब है तोटल मूलस्वर्ग कितने हैं जार है किने का मतलक मूलस्वर्ग सर्ग तीन उर बिसम्धीर्ग स्वर्ग तो चार साथ और और यह आप जाएगा तो हमारे जो बिसम दीरुस्वर बचेंगे ए कि आई कि ओ और आउट अब दोस्तो सबसे पहले हमारा यह जानना आवर्च सब जाता है कि यह जो बर्ड बना है वो किसी से बना है कैसे बना है यानि कि उनकी सम दीरुस्वर में तो आ गए थे यानि ए प्लस ए वराबर आ लेकिन ए जो बना है वो बना है ए प्लस ए कहने का मतलब जब ए के साथ ए हो तो क्या बन जाता है ए बन जाता है दोस्तो इसमें जैसे कुछ की स्कुइब और ले लेंगे जैसे ए प्लस ए जहां पर यह किस संदी का उदार्ण है गोड संदी का उदार्ण है दोस्तों गोड संदी एक है आ प्लस ए इसका बन जाएगा दोस्तों आई और यह जो उदार्ण है वो किस संदी का है दोस्तों ब्रद्धि संदी का ब्रद्धि संदी का तीसरा है दोस्तों ओ तो ए प्लस ए उ यह हो जाता है दोस्तों ओ और चोता है ए प्लस ओ यह हो जाता है दोस्तों अब कहने का मतलब ए प्लस ए बन जाता है ए प्लस ए अई बन जाता है ध्यान रखना दोस्तों जब इसे ने ने इसुए और आई दोनों किसी द्यंजन वर्ड पर लगते हैं इसे जोडना है तो इसका जो रूप बनेगा 46 एक मात्रा वाला और कैमे यदी ये जोड़ना है अई वाला तो इसका जो रूप बनेगा वो दो मात्रा वाला कहने का मतलब किसी वर्ड पर जब ये स्वर्ड जाते हैं किसी वर्ड पर ये स्वर्ड जाता है तो एक मात्रा लगाते हैं उसकी और ये स्वर्ड जाता है तो उसक क्या क्या जाता है बिसम दीर्वर्ण बिसम का मतलब इदार ए है और इदार ए यानि अलग अलग वर्ण इदार ए है इदार आई है इसलिए यह बिसम बन दीर वर्ण है और इसलिए इसका क्या बनता है आई बन जाता है और यह है और यह है और इसलिए यह क्या बन जाता है दो तो बन जाता है यह है आ और यह है ओ इसका जिसे महा एक जारण लीजिए महाधन ओजस्वी ए और इसमें ओ यह ए और यह ओ दोनों जिसे इन दोनों बर्नों का क्या बन रहा है आउ बन रहा है एंदोनों बर्लों का आउ बन रहा है तो केने का ये जो सब्द बनेगा संदी सब्द बनेगा वह होगा महँ महु महँ जस्बी महँ जस्बी और महँ जस्बी किसको का आजाता है कहने का मतलब दोस्तों मेरा यह है कि जो विसम दील विस्वार हैं वो किन किन से बने हैं यानि कि विसम बढ़नों से बने होते हैं जबकि सम दील विस्वार जो होते हैं वो सम, समान बढ़नों से नाम से ही पता चला है कि जो समार बर्णों के मेल से बन रहे हो वो तो कैसे हैं समदील जो कि कितने हैं टीन और बिसम बर्णों के मेल से जो बर्ण बन रहे हैं वो बिसमदील और वो कितने हैं चार यानि ए आई ओ आउ बिसमदील स्वार और ए यानि दील ए दील ए और दील उ ये तीनों जो बर्ण ह वो क्या हैं समधील स्वार हैं तो दोस्तों ये हमारे स्वरों की बिस्तित जानकारी हुई इसके बाद आता है दोस्तों स्वरों के जिव्या के आधार पर रूप निमन वो ती या फिर इसे पलो मुक्ते मुक्ते ती मुक्ते तीन होते हैं स्वरों के जिव्या के आधार पर रूप मुक्ते तीन होते हैं लुटी नमरी अगृ नन्मरी और अग्र स्वर्या स्सार्ण. जिव्याधे हैं सम्हट है जिव्याधिर आदार मायने व HEY TURS हैं दूसतों सके जिव्या के आदार माम अब जिव्य है इसे सेरे खे收, जिव्याध्ध्यphony मने जव्यकएं, 충तने मैं जाते हैं, तो उनमें है, E, E, A, I, और दोस्तों, मध्य जो स्वार है, वो है, A, और पच्छी जो स्वार है, वो होता है, औ, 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 यानि की दोस्तों, ये ध्यान रखना है आपको, और एक इसमें स्वार है, वो है, तो दोस्तों, E, दीरगी, A, और आई, ये जो स्वार है, वो हमेशा अग्र स्वार माने जाते हैं, अब अग्र स्वार की बात हम जब करते हैं, तो अग्र स्वार का मतलब है, जिब्या के आदार करा, यानि की मुख बिवर्द से जो वर्ड बोले जाते हैं, उसमें, जो आगे और पश्वर मुख के आगे के भागसी, जो बोले जाते बाढ़ने वो हैं, I-E-A-I इसमें जो अचारण धनी होती है, वो आगे से निकलती है इसके बाद जो मद्द्सवर, इसमें धनी हमेचा, इसको जब हम उचारण करेंगे तो इसकी जो धनी है वो मद्य से निकलती है यानि कि जिब्या के मद्य से जो धनी निकलती है वो एवर्ण के निकलती है और पैसे स्वाब यानि कि जो बिल्कुल जिब्या के अंतर से जो धनी में निकलती है वो है ए, उ, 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 स्वाबी, दील है यह लगू है वो दीव है O A'll यानि की यह जो वर्ण है उनको इस प्रकार डबाइड कीआ गया है तो हमेसा परिक्षा में पूछा जाता है की जिव्या के आधार पर वर्णों की संख्या वर्णों को यानि की अग्रस्वार कौन से हैं मज्दय स्वर कोंच से हैं, 25 स्वर कोंच से हैं, तो दोस्तों जान लेंगे कि E, B, A, I अग्दय स्वर होते हैं, मज्द श्वर होता है A और 25 स्वर जो होता है, वो A, O, O, O और अब होता है नेक्स जो डिवाइड किया गया है दोस्तों मुखा देखें दोस्तों मैं बोल रहा हूं मुख आकरती यहनी मुख आकरती के आधार्वा जो स्वारों का विभाजन किया गया है वो कितने प्रकार से किया गया है तो एक सब्द है मुख आकरती तो इसको हम एक सब्द के रूप में लिखना जाएंगे तो कैसे लिखेंगे मुखा करती मुखा करती होगा यह सब्द तो मुखा करती के अनुसार दीर सरो को मुक्टे चार भागों में बिभाजन किया गया है देखें चार भाग देखें दोस्तों नमर एग संब्रत स्वाव नमर दो अर्द संब्रत स्वाव बिभ्रत स्वाव और चोथा है अर्द बिभ्रत स्वाव दोस्तों इनको जान लेगे आप कि सबसे पहले संब्रत स्वार किसे कहते हैं अर्द संब्रत वर्द जिनमें संब्रत स्वार का मतल़ा होता है बं- यानि मोख की जो आकरती होगी हमेशा संब्रत स्वार में कैसी होगी बंद आकर्थी होगी तो बंद आकर्थी में जो बंड बोले जाएंगे वो क्या कहलाएंगे सम्रस्वर कहलाएंगे यानि कि जिन वर्डों का उचार्ण करते वक्त मुख की आकर्थी बंद की इस्तिती में होती हो मुख बंद हो जाता हो तो उस इस्तिती में कै यानि और जो दूसरे जो स्वर होंगे आर्द संब्रस्वर यानि आर्द बंद आर्द बंद तो दोस्तों आर्द बंद का मतलब होता है कि जब कोई स्वर का अचारण करते बाद मुख की जो आकरती है वो आधी बंद वो यानि कि कुछ खुला हो यह कह सकते हैं तो जब अर्द बंद की इस्तिती में मुख हो तो वो बंद कैसे कहलाएंगे अर्द संब्रस्वर कहलाएंगे और विब्रत स्वर विब्रत स्वर यानि विब्रत स्वर का मतलब है दोस्तों कि विब्रत स्वर बोलते बद हमेशा मुखा करती हमेशा खुली रहती है यानि पूरा खुला मौँ जिसमें जिन वर्णों में होता हो वो क्या कहलाएंगे विब्रत स्वर कहलाएंगे जिसे आ वर्ड एक ऐसा है इसमें पूरा मुख खुलता है तो इसलिए विब्रफ स्वर कहलाता है तो विब्रफ स्वर जिसमें पूरा मुखागर्थी खुलती हो तो इसको नाम देंगे यानि कि खुला होगा खुला और अर्द विब्रफ स्वर इसमें दोस्तों क्या होता है कि ये विब्रफ स्वर से थोड़ा कम होता है यानि कम खुला होता है कम खुला लेकिन अर्द संब्रफ स्वर से अधिक होता है कहने का मतलब ये थोड़ा कम खुला होता है लेकिन इसका मतलब इससे अर्द संब्रस्वर से अर्द बंद मों से जादा होता है जिसमें आई ए और आई जिसे बर्ड आते हैं कहने का मतलब आपको यह याद रखना है कि जिसमें संब्रस्वर जिसमें मुखाकर्ती बंद की इस्तिती में हो अर्द सम्रस्वार जिसमें मुखाकिर्थी अर्द बंद हो विब्रक्षवार जिसमें मुखाकिर्थी खुली हो और अर्द विब्रक्षवार जिसमें मुखाकिर्थी काम खुली हो तो कहने का मतला दोस्तो यदि हम मुखागिती के आधार पर स्वरवरणों का विभाजन करें तो चार तरीका से संब्रस्वार, अर्द संब्रस्वार, विप्रस्वार और अर्द विप्रस्वार यानि ये पूछे जाते हैं नाम पूछे जाते हैं के तो ये नाम को हम आसानी स लिख सकते हैं और यदी बात आती है जिब्या के आधार पर जब हम स्वरों का विभाजन करते हैं तो मुख्रूप से स्वर कौन से कहलाते हैं अग्रस्वार पश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् ये हमारा बर्णों का टॉपिक था, बर्ण बिचार टॉपिक था, नेट्ट जो टॉपिक होगा हमारा, वो होगा सम्पिचार, तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं, नेट्ट क्लास,